नमस्कार, मैं आपके साथ प्रिया बंसल और आप देख रहे हैं News Chowk. चलिए आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। pm modi post budget webinar को संबोधित करेंगे, जहां 6 मार्च को स्वास्थ्य और चिकित्सा अनुसंधान पर बजट के बाद के वेबिनार को संबोधित करेंगे। एक सरकारी रिलीज के अनुसार ये वेबिनार 12 पोस्ट बजट वेबिनार का हिस्सा है, जो केंद्र सरकार द्वारा आयोजित किया गया है। इसमें यूनियन बजट 2023-24 को सात प्राथमिकताओं द्वारा रेखांकित किया गया है, जो एक दूसरे के पूरक हैं और अमृत काल के माध्यम से मार्गदर्शन करने वाले सत्यरीश के रूप में काम करते हैं। ये समावेशी विकास सरकार की प्राथमिकताओं में से एक है, जिसमें एक नर्सिंग कॉलेजों की स्थापना करना, आईसीएमआर लैब्स और फार्मा इनोवेशंस में सार्वजनिक और निजी चिकित्सा अनुसंधान को प्रोत्साहित करना है और इसी के साथ चिकित्सा उपकरणों के लिए मल्टी डिसिप्लिनरी कोर्स शामिल हैं। राहुल गांधी और प्रधानमंत्री मोदी की तकरार हमेशा ही चर्चा में बनी रहती है। राहुल गांधी सात दिन के ब्रिटेन दौरे पर गए हुए हैं, जिसमें कि congress सांसद राहुल गांधी ने एक बार फिर मोदी सरकार की खुले मंच पर आलोचना की है। लंदन में इंडियन जर्नलिस्ट एसोसिएशन ने इंडिया इनसाइट के तहत राहुल गांधी से चर्चा की है। इस दौरान राहुल ने कहा कि देश का अपमान मैं नहीं बल्कि खुद pm modi करते हैं। इसी के साथ राहुल ने कहा कि जो लोग प्रधानमंत्री मोदी या उनकी सरकार पर सवाल उठाते हैं उस पर हमला किया जाता है। बीबीसी के साथ भी यही हुआ है। राहुल ने इनकम टैक्स रेड, लोकसभा चुनाव में उम्मीदवारी और इंडिया चीन रिलेशनशिप पर भी बात की है। देश भर में एक बार फिर कोरोना के मामले बढ़ने लगे हैं। 8 मार्च को होली का त्योहार मनाए जाने वाले हैं। इससे पहले देश में एक बार फिर कोरोना के मामले में तेजी देखने को मिल रही है। बढ़ते आंकड़ों ने लोगों को एक बार फिर चिंता में डाल दिया है। जहां केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के जारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले एक हफ्ते में तीन गुना ज्यादा मामले दर्ज किए गए हैं। पिछले 24 घंटे के आंकड़ों को देखें तो देश में 324 नए मामले दर्ज किए गए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार 22 फरवरी को पिचानवे मामले दर्ज हुए थे, जिसके बाद से लगातार मामले बढ़ ही रहे हैं। वहीं रोजाना दर्ज होने वाले आंकड़ा शुक्रवार को 300 था, जो आज 324 तक आ पहुंचा है। इन दर्ज किए गए नए मामलों के बाद देश में एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर दो हज़ार सात सौ इक्यानवे हो गई है। दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी को लेकर नौ विपक्षी नेताओं ने प्रधानमंत्री narendra modi को एक चिट्ठी लिखी है, जिसमें नेताओं ने दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal भी शामिल हैं। चिट्ठी में लिखा है कि मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी ये दिखाती है कि भारत एक लोकतांत्रिक देश से तानाशाही शासन में तब्दील हो गया है। दरअसल शनिवार को राउज एवेन्यू कोर्ट में सिसोदिया की पेशी हुई थी, जहां उनकी जमानत याचिका पर सुनवाई होनी थी, लेकिन कोर्ट ने 10 मार्च तक के लिए जमानत पर फैसला सुरक्षित कर लिया है और सीबीआई को उनकी दो दिन की रिमांड और दे दी है। देश के एयरलाइन सेक्टर में बड़ी हलचल देखने को मिल रही है और लगातार नए विमानों की खरीद के बारे में भी खबरें सामने आ रही हैं।
हाल ही में राइटर्स के हवाले से खबर आई थी कि इंडिगो की विश्व की जानी मानी कंपनी बोइंग से 500 जेट खरीदने की योजना है। हालाँकि अब इसको लेकर इंडिगो ने खुद एक बयान जारी किया है। इंडिगो के एक प्रतिनिधि ने बताया कि फ़िलहाल इसे लेकर कंपनी की ओर से कोई डील फाइनल नहीं हुई है। इंडिगो का कहना है कि हालाँकि वो प्लेन मैन्युफैक्चरर्स के साथ लगातार चर्चा कर रही है, क्योंकि अपनी ग्रोथ के अगले चरण पर काम कर रही है, लेकिन अभी भी हमने इस पर कोई डील फाइनल नहीं की है और ना ही कोई फैसला लिया है। जैसा कि खबरों में बताया जा रहा है कि कंपनी ने कहा कि वो अनुमानों पर बयान नहीं देती है और जब भी कोई अपडेट होगा तो वो ज़रूर बताएँगे। केंद्रीय कानून मंत्री ने टुकड़े टुकड़े गैंग पर बड़ा हमला बोला है, जिसमें कि किरेन रिजिजू ने कहा कि टुकड़े टुकड़े गैंग के सदस्यों को बेहतर तरीके से समझना चाहिए और narendra modi के नेतृत्व में भारत ने महान कार्यकल्प की यात्रा शुरू की है। इसी के साथ इन गिरोह को भारत विरोधी विदेशी संस्थाओं का समर्थन मिलता आ रहा है ताकि वे भारत के खिलाफ सीधे हमले कर सकें। उन्होंने कहा कि दुनिया को यह बताने की कोशिश की जा रही है कि भारतीय न्यायपालिका और लोकतंत्र संकट में है। न्यायाधीशों का ज्ञान सार्वजनिक जांच से परे है। पूर्वी राज्यों के केंद्र के वकीलों के एक सम्मेलन का उद्घाटन करते हुए किरण ने कहा कि टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग भारतीय लोकतंत्र, भारतीय सरकार, न्यायपालिका और रक्षा चुनाव आयोग, जाँच एजेंसियों जैसे सभी महत्वपूर्ण अंगों की विश्वसनीयता पर हमला करते आए हैं। विपक्षी पार्टियों के नौ नेताओं ने प्रधानमंत्री narendra modi को संयुक्त पत्र लिखा है, जिसमें पत्र में आरोप लगाया है कि बीजेपी की केंद्र सरकार केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है। वहीं विपक्षी नेताओं ने ईडी और सीबीआई जैसी एजेंसियों का दुरुपयोग करने की निंदा भी की है। पत्र में असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा सरमा का ज़िक्र किया गया है। कहा गया है कि बीजेपी में शामिल होने वाले नेताओं के खिलाफ जाँच धीमी गति से की जाती है। वहीं pm modi को ये संयुक्त पत्र बीआरएस प्रमुख चंद्रशेखर राव, जेकेएनसी प्रमुख फारूक अब्दुल्ला, एआईटीसी प्रमुख mamata बनर्जी, एनसीपी प्रमुख शरद पवार, उद्धव बाला साहेब ठाकरे, यूबीटी के चीफ उद्धव ठाकरे, दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान, bihar के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और समाजवादी पार्टी के प्रमुख Akhilesh Yadav ने लिखा है। इन नेताओं ने केंद्रीय एजेंसियों की खराब होती छवि पर भी गहरी चिंता व्यक्त की है। गोवा यूनिवर्सिटी की छात्राओं पर अश्लील टिप्पणी करने और छात्राओं का पीछा करने का मामला सामने आया है, जिसमें आरोप है कि एक व्यक्ति को गिरफ़्तार भी किया गया है। पुलिस ने कहा कि आरोपी की पहचान विराट चारी के रूप में की गई है, जो कोलवाले में स्टेशनरी की दुकान चलाता है। जहाँ पुलिस अधीक्षक निघिन वल्सन के अनुसार गोवा पुलिस ने गोवा विश्वविद्यालय में महिला सुरक्षा के लिए एक आउटरीच कार्यक्रम भी करवाया था, जिसके दौरान अधिकारियों और छात्राओं ने कई दुर्घटनाओं की शिकायतें भी दर्ज करवाई थी, जिसमें आरोपी व्यक्ति भी शामिल था। पुलिस मामले की जाँच में जुटी हुई है। हरियाणा के रोहतक में अवैध हथियारों समेत पकड़ी गई राजस्थान पुलिस की सब इंस्पेक्टर खूब सुर्खियों में बनी हुई है।
जहां नैना पानीपत के गांव सुताना की रहने वाली हैं। पुलिस ने हथियार बरामदगी के बाद उसके खिलाफ आर्म्स एक्ट के तहत केस भी दर्ज किया है। कोर्ट में पेश करने के बाद उसे जेल भी भेजा गया है। साथ ही नैना कैनवाल एक बॉक्सर रही हैं। उन्हें हरियाणा में सरकारी नौकरी नहीं मिली थी तो वह राजस्थान से खेलने लगी, जहां उनका वर्दी मिलने का सपना पूरा हुआ। नैना के सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स इंस्टाग्राम और फेसबुक पर लाखों फॉलोअर्स भी हैं। वे सात बार हरियाणा केसरी रह चुकी हैं। अब राजस्थान पुलिस ने उन्हें निलंबित कर दिया है। होली के त्योहार को लेकर भारी उत्साह देखने को मिल रहा है, जिसमें देसी ही नहीं विदेशी सेनानी भी शामिल हो रहे हैं। होली का त्योहार अब दो ही दिन दूर है, जहां मथुरा के वृंदावन के कीकी नगला में शनिवार को विदेशी कृष्ण भक्तों ने फूलों की होली खेली है। इस दौरान इंग्लैंड, रूस, यूक्रेन सहित बत्तीस देशों से आए भक्तों ने डीजे की धुन पर भजनों पर जमकर डांस भी किया। फिर एक दूसरे पर फूल डालकर जमकर होली भी खेली। भक्तों ने एक दूसरे पर इतने फूल फेंके कि वहां फूलों की एक परत जमा हो गई। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। इजाजत दीजिए, नमस्कार।